वेलकम तो माई यूटूब चैनल स्टॉम सैडो को प्रेजेंटेट बाई डायमंड अकैडमी नाउन सीखने की स्रीज में आज है लेक्चर नमबर फोर जिसके तहथ हम लोग सीखेंगे मटेरियल नाउन के बारे में इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मटेरियल नाउन इट कैन बी मेजर और वेट बट कैन नाट बी काउंटेड इसका अर्थ यह हुआ कि हम मटेरियल नाउन के अंतरगत आने वाले चीजों को नाप तो सकते हैं तौल भी सकते हैं लेकिन जब हम उसकी गिंती करना शुरू करें तो हम उसकी गिंती नहीं कर पाएंगे ऐसे ऐसी चीजें material नाम के अंतरगत आती हैं जैसे sugar, चीनी, चीनी को हम लोग तौल तो सकते हैं लेकिन उसकी हम लोग counting नहीं कर सकते हैं, गिंती नहीं कर सकते हैं, water, water को भी हम लोग liter में नाप लेता हैं, लेकिन गिंती उसकी हम लोग नहीं कर पाएंगे, इसके facts के बारे मे Fact number one यह है It is singular and get singular verb यह singular होते हैं और singular verb भी ग्रहन करते हैं जैसे water is colorless Water singular की तरह ही होता है SES नहीं लिया हुआ है और इसने अपने साथ verb singular रखा हुआ है Fact number two SES और IES do not come with heat इसके साथ SES और IES का पर्योग नहीं करते हैं जैसे waters और water दो अलग अलग चीज़े हैं Waters का अर्थ हो जाएगा आपका समुद्र वहीं water का मतलब होता है पानी तो SES और IES का पर्योग करने से इसका साब्दिक अर्थ बदल जाएगा जैसे sand sand का मतलब होता है बालू लेकिन sands जब S लगा देंगे उसमें तो वह रेगिस्तान को सूचित करेगा अब fact number 3 यह आम तोर पे generally अपने पहले article ग्रहन नहीं करते हैं जैसे of water यह incorrect है waters इसे plural भी नहीं बना सकते प्लूरलस बनाने भी इसका साब्दिकर्थ बदल जाएगा यह किसी ocean या समुद्र को सूचित कर रहा है example लेखते हैं the water are colorless यहाँ दो error है एक तो water के पहले article नहीं ग्रहन करना चाहिए और water के बाद verb singular होना चाहिए था यहाँ plural रखा हुआ है जो इसका सही होगा water is colorless अब बात करते हैं exception की अब वाद की dregs का हिंदी होता है कचड़ा dregs एक ऐसा सब्द है जो की material noun होने के बाद भी plural formation में रहता है और भर्ब भी plural ग्रहन करता है यानि यह अपने साथ इस भी रखा हुआ है भर्ब इसने plural रखा हुआ है example dregs are lying lying aside the road यानि dregs road के किनारे पड़े हुए है यानि कचड़ा फैला हुआ है road के किनारे तो यहाँ dregs इस साथ में रखा हुआ है भर्ब इसने plural ग्रहन कर किया हुआ है तो यह एक मात्र ऐसा सब्दे जहाँ पर आप plural formation में ही रखते हैं जहाँ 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 है